हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा है, हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए उससे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, 108 प्लस 20 इक्वल दिया गया है हमारे पास 138 के। नेक्स्ट 202 प्लस 22 इक्वल दिया गया है हमारे पास 235 के। नेक्स्ट 206 प्लस 24 इक्वल दिया गया है हमारे पास 242 के। और लास्ट में हमें इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, 302 प्लस 26 किस चीज़ के इक्वल होगा, हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस क्वेश्चन को फाइंड करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास सबसे पहले क्या दिया गया है, 108 प्लस 20 इक्वल दिया गया है हमारे पास 138 के। चलिए सबसे पहले हम 108 प्लस 20 कर देते हैं, जो कि हमारे पास इक्वल होता है 128 के इक्वल होता है। बट हमारे पास इक्वल दिया गया है 138 के इक्वल दिया गया है, यानी कि अगर आप देखोगे तो हमारे पास 138 और 128 के बीच डिफरेंस है 10 का, यानी कि अगर हम यहाँ पे 20 का हाफ करें वो भी हमारे पास होता है 10 का। तो इस क्वेश्चन में सिंपली हमारे पास क्या फॉर्मूला बन रहा है, सबसे पहले हमें इन दोनों नंबर को क्या करना है, प्लस कर देना है। जो भी आपके पास उसका सम आएगा उस सम में आपको करना है, जो आपको ये नंबर सेकंड दिख रहा है उसका हाफ करना है और उस नंबर में आपको क्या कर देना है, प्लस कर देना है, जो कि आपके पास इक्वल हो रहे हैं, राइट हैंड साइड के इक्वल हो रहे हैं। चलिए नेक्स्ट में भी हम यही फॉर्मूला यूज करके देख लेते हैं। पहले हम इन दोनों नंबर को क्या करेंगे, प्लस करेंगे। चलिए हम सबसे पहले 202 प्लस 22 कर लेते हैं, जो कि हमारे पास होता है 224 के इक्वल होता है। और हमें 224 में प्लस क्या करना है, 22 के हाफ को प्लस करना है, जो कि हमारे पास होता है 11, यानी कि हमें 224 में अब प्लस क्या करना है, हमें प्लस करना है 11 को प्लस करना है। चलिए इसी फॉर्मूले को हम नेक्स्ट में भी चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 206 प्लस 24 करेंगे, जो कि हमारे पास इक्वल होता है 230 के, और 230 में हमें प्लस करना है 24 के हाफ को, जो कि हमारे पास इक्वल होता है 12। चलिए अब हम क्या करेंगे, 230 में जब हम 12 को प्लस करते हैं तो हमारे पास इक्वल होता है 242 के इक्वल होता है। लास्ट में भी हमारे पास यही फॉर्मूला यूज होगा, तो हम लास्ट में क्या करेंगे, 302 प्लस 26 करेंगे। चलिए इसे हम प्लस कर लेते हैं, जो कि हमारे पास इक्वल होता है 328 के इक्वल होता है। और हमें 328 में प्लस क्या करना है, 26 के नंबर के जो हाफ होता है उसे हमें प्लस करना है। 26 का हाफ हमारे पास क्या होता है, 13 होता है, यानी कि हमें 328 में प्लस करना है 13 को। चलिए हम इसे प्लस कर लेते हैं, जो कि हमारे पास इक्वल होता है 341 के इक्वल होता है। यानी कि जहाँ पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहा है वहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, 341 आएगा। अगर आपने पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।